सो हेलो गाइस आज का हमारा टॉपिक है about the paracetamol toxicity. Paracetamol को Acetaminophen भी कहते हैं। तो आज बात करेंगे कि वो कितना सेफ़ डोज रहेगा अगर टॉक्सिसिटी हो जाती है paracetamol की के वजह से तो हम इसे ट्रीट कैसे करेंगे। तो first of all safe dose की बात करें तो सेफ़ डोज paracetamol का थ्री ग्राम पर डे रहता है अकॉर्डिंग टू हैरिसन बुक में दिया गया है। अगर सेफ़ डोज अल्कोहलिक पेशेंट की बात करें तो अल्कोहलिक पेशेंट में आपको पता होगा कि अल्कोहलिक पेशेंट में ऑलरेडी फैटी लीवर हो जाता है। तो <clears throat> may be because of alcoholic hepatitis progress वो लीवर सिरोसिस में हो सकता है। तो अगर पूछा जाए तो टू ग्राम पर डे हम अल्कोहलिक पेशेंट में सेफ़ डोज माना जाता है paracetamol के लिए। फिर अगर मैनी टाइम्स आप देखेंगे कि कॉमर्शियली हम paracetamol को ओपियोइड कॉम्बो के साथ, कॉम्बिनेशन के साथ भी देते हैं, तो ओपियोइड डिपेंडेंस अगर किसी पेशेंट को हो जाता है तो अपना डोज ओपियोइड का बढ़ाता है, तो उसी के साथ साथ paracetamol का डोज भी बढ़ता है। तो फिर एफ डी रेगुलेशन में उन आ, ये डोज को paracetamol को 325 तक रखा गया है लिमिटेड डोज। तो अगर पे, पेशेंट अगर पर्सन पीसीएम और ओपियोइड डोज को पीसीएम का डोज टेन टैबलेट्स भी ले लेता है तो डोज 3.2 ग्राम तक ही रहती है, तो ये एक सेफ लिमिट मानी जाती है, तो इस वजह से दिया गया। अगर फिर बात करें कि अगर patient 10 to 15 gram of paracetamol ले लेता है तो उसके कारण से लीवर इंजरी हो जाती है, बट डेथ के चांसेस कम रहते हैं क्योंकि हम उसे मैनेज कर लेते हैं। फिर बात की जाए कि paracetamol कितना लिया जाए तो फैटल रहता है, तो अगर 25 ग्राम के ऊपर रहता है तो ये फैटल डोज माना जाता है, तो उसमें डेथ की डेथ हो ही जाती है पेशेंट की। और 50 टैबलेट्स जो कि कोई मजाक नहीं है, like five packets of paracetamol, तो वैसे कोई लेता नहीं है। अगर इतना, अगर जानकारी की बात करें तो 25 gram of paracetamol is a lethal dose. और फिर अगर मैनेजमेंट की बात की जाए तो इसका एक एंटीडोट है जिसका नाम है एन एसिटाइल सिस्टीन, जो कि आइडियली एट आवर्स में हम ले लेते हैं, तो एट आवर्स के अगर अंदर अंदर ले लेते हैं तो ये काफ़ी इसकी एफिकेसी रेट बढ़ जाती है। फिर हम बात करें paracetamol मेटाबॉलिज्म। Paracetamol मेटाबॉलिज्म की बात करें तो ये दो फेज़ में इसका रिएक्शन होता है, फेज़ वन और phase two. Phase one cytochrome P four P four fifty, तो जी cytochrome P four four fifty phase one में होता है। तो एक नैप क्यू वन है एंजाइम जो कि लीवर डैमेज करवाता है, बट नॉर्मली पेशेंट में ये न्यूट्रलाइज ग्लूटाथायन में कन्वर्ट हो जाता है और ये किडनी के एक्स किडनी के थ्रू एक्सक्रीट हो जाता है। बट अगर नैपक्यू वन मेटाबोलाइज नहीं होता है, अगर ग्लूटाथायन का लेवल कम होता है तो ये डायरेक्ट लीवर इंजरी करवाता है। ग्लूटाथायन किन आ, आ, किन चीज़ों में किसकी वजह से डिक्रीज रहता है तो ये अल्कोहलिक पेशेंट में बारबिट्यूरेट, आइसोनियाजिड जो टीबी वाले पेशेंट में जो ड्रग दी जाती है और एक स्टारवेशन, ये चार कारण मुख्य कारण है जिसके कारण से ग्लूटाथायन कम रहता है। फिर बात की जाए फेज़ टू तो खाली कंप्लीशन रिएक्शन के लिए होता है, तो ये फेज़ टू ग्लूकोनिडेशन और सल्फेशन को कंप्लीट करता है। क्लिनिकल फीचर्स बात करी जाए paracetamol की तो ये फोर टू ट्वेल्व आवर्स में nausea, vomiting, abdominal pain, diarrhoea और शॉक करवाता है। Twenty four to forty eight hours की बात की जाए तो fulminant hepatic failure, coagulopathy, ammonia toxicity, जिसमें अल्टर अल्टर्ड सेंसोरियम, स्टूपर और कोमा आ जाते हैं। और ये twenty four to forty eight hours में एक्यूट किडनी इंजरी और मायोकार्डियल इंजरी भी करवा सकता है। तो ट्रीटमेंट की बात की जाए तो मुख्य गैस्ट्रिक लवाज और कोलेस्ट्रामाइन जो बाइल एसिड सिक्वेस्टर है, ये दो चीज़ें हम दे सकते हैं, बट ये इफेक्टिव नहीं है अगर थर्टी मिनट्स के बाद दी जाए तो। थर्टी मिनट्स के बाद हम फिर एंटीडोट देते हैं जो कि एन एसिटाइल सिस्टीन है। तो हम ये बात करें कि एन एसिटाइल सिस्टीन वर्क कैसे करता है, तो ये सल्फाहाइड्रल ग्रुप को ग्लूटाथायन में कन्वर्ट कराता है। तो अब बात की जाए तो एन एसिटाइल सिस्टीन हम कम दे कब दे सकते हैं, तो एन एसिटाइल सिस्टीन हम paracetamol का ब्लड लेवल जो मार्क है अगर 200 microgram per M L at four hours और 100 microgram M L at eight hours, तो ये एक लेवल दिया गया है, तो इसके बियॉन्ड हम दे सकते हैं, इसके अंतर्गत हम दे सकते हैं। और बात की जाए कब इसकी एफिकेसी नहीं है, अगर ये पॉइंट नोट डाउन किया जाए तो आफ्टर थर्टी सिक्स आवर्स इसकी कोई इफेक्टिवनेस नहीं है paracetamol की। तो ये एक पूरा चार्ट है कि हम paracetamol toxicity को कैसे हम आ, इसका सेफ डोज है और कैसे हम इसे मैनेज करें, तो ये बातें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। Thank you.